अखियों के झरोखों से मैंने देखा जो सा।
हिंदी सिनेमा में कई हीरो अपने चेहरे और फिटनेस के कारण नहीं, बल्कि अपनी अदाकारी के हुनर के लिए जाने जाते हैं।
हमें मालूम है गुंजा, पर क्या करें हम, आने का मौका ही नहीं मिलता था। काका भी कभी बीमार नहीं पड़ते कि आने का बहाना मिले। <laughs>
उन्हीं में शामिल रहे 70 और 80 के दशक के एक ऐसे अभिनेता जिन्होंने अपनी मासूमियत और एक्टिंग के दम पर फिल्म जगत में अपनी एक अलग पहचान बनाई।
जोगी जी कोई ढूंढे मूंगा, कोई ढूंढे मोतिया, हम ढूंढे अब।
एक ऐसे एक्टर जिनके भोलेपन पर न सिर्फ फिल्म की सह अभिनेत्रियां फिदा हो जाती थीं, बल्कि तमाम दर्शक भी दिल हार बैठते थे।
सांवरे की बंसी को बजने से काम, राधा का भी।
70 के दशक में जब फिल्मों में आधुनिकता और बाजारवाद हावी होने लगा था, उस दौर में भी जब ये अभिनेता कुर्ता गमछा धोती पहने बैलगाड़ी पर सवार होकर खेतों में देसी तान छेड़ते थे तो दर्शक दीवाने हो उठते थे।
गीत गाता चल ओ साथी गुनगुनाता चल, गीत गाता।
लेकिन क्या आप जानते हैं कि 4 साल की उम्र में अपनी पहली ही फिल्म में इन्होंने इतना बेहतरीन अभिनय किया कि जूरी और मिनिस्ट्री ने पहली बार बेस्ट चाइल्ड एक्टर के अवार्ड को शुरू करते हुए इन्हें नेशनल अवार्ड से सम्मानित किया।
अरे अभी तूने खाया ही क्या है? ले बेटा।
नहीं माँ, पेट भर गया है। शाम को सर पर लाई और गुड़ नहीं खाया था।
सेर भर चार दाने तो खाए थे।
और तुमने तुमने तो शाम को कुछ भी नहीं खाया, अपने लिए इतना सा चावल बचा रखा है।
क्या आप मानेंगे कि महान एक्टर डायरेक्टर गुरुदत्त इनकी कला से इतने प्रभावित हुए कि अपने मरने के बाद भी इनसे किया हुआ वादा निभाया।
मंगल भवन अमंगल हारी।
क्या आपको पता है कि इन्हें खुद से 10 साल छोटी एक टीनेज लड़की से प्यार हो गया और उनसे शादी के लिए इन्हें बहुत पापड़ बेलने पड़े।
अक्सर मेरा मन कहता था।
और क्या आप यकीन करेंगे कि इनकी गोद ली हुई बेटी ने पब्लिकली इन पर कई ऐसे इल्जाम लगाए कि सुनने वाले दंग रह गए।
अबे ड्रामेबाजी छोड़ और मोटरसाइकिल लेके शरीफ बच्चों की तरह ट्रक में बैठ जा, मुझे देर हो रही है, समझा?
तो कौन थे ये एक्टर, क्या रही इनकी जिंदगी की राजदार कहानियां, जानेंगे तमाम बातें। आप बने रहिए हमारे साथ।
मन भर माए नैना बांधे ये डगरिया, कहीं गए जो ठहर।
नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Shweta Jaya और आप देख रहे हैं WoPuraneDin. दोस्तों, आज हम जिस एक्टर की बात कर रहे हैं, इन्हें जब इनकी पहली फिल्म ऑफर हुई तो इनकी उम्र महज 4 साल की थी और इनकी मां ने फिल्म मेकर्स को सिर्फ इस शर्त पर बेटे से एक्टिंग कराने की इजाजत दी कि ये फिल्म इनकी पहली और आखिरी फिल्म होगी।
परीक्षा आली आणि सगळी उत्तरं बरोबर दिली.
अरे वा.
पण दादा आज का तुम्हाला उशीर काय झाला?
लेकिन कहते हैं ना कि टैलेंट बहते हुए पानी की तरह होता है, जो अपना रास्ता खुद बना लेता है। फिल्म नेशनल अवार्ड के लिए गई और जब जूरी ने फिल्म देखी तो कहा कि इस फिल्म में बच्चे ने जबरदस्त काम किया है, तो अवार्ड का हकदार तो ये बच्चा है, अवार्ड तो इसे ही मिलना चाहिए। लेकिन तब तक नेशनल अवार्ड यानी प्रेसिडेंट अवार्ड में चाइल्ड एक्टर का अवार्ड शामिल नहीं था, तो जूरी और मिनिस्ट्री ने ये फैसला किया कि बेस्ट चाइल्ड एक्टर का अवार्ड भी इस साल से शुरू किया जाए और ये पहला अवार्ड मिला इसी बच्चे को। जब ये बच्चा अवार्ड लेने राष्ट्रपति भवन गया तब इसकी उम्र सिर्फ पांच साल की थी। इन्हें रिहर्सल में बता दिया गया था कि जब नाम पुकारा जाए तो सीधे चलकर मंच पर जाना, झुककर प्रणाम करना, अवार्ड लेना और वैसे ही मुड़कर उसी रास्ते से वापस आना और अपनी कुर्सी पर बैठ जाना। जब प्रोग्राम शुरू हुआ तो इनकी मां ने इन्हें बताया कि जो मंच पर खड़े हैं वो हमारे राष्ट्रपति सर्वपल्ली राधाकृष्णन हैं और वो जो जैकेट पहनकर बैठे हैं वो हमारे प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू हैं। जब इनका नाम पुकारा गया तो ये चलते हुए मंच पर गए। सारा राष्ट्रपति भवन देख रहा था कि अवार्ड लेने पांच साल का एक बच्चा आ रहा है। बच्चे ने झुककर प्रणाम किया, प्रेसिडेंट ने अवार्ड दिया और लेकर ये वापस आने लगे। तभी एक आवाज सुनाई दी, सुनो। और जब इन्होंने मुड़कर देखा तो पंडित नेहरू इन्हें इशारा करके अपने पास बुला रहे थे। ये नेहरू जी के पास गए और उन्होंने इन्हें उठाकर अपनी गोद में बिठा लिया। इनकी मां आंखों में आंसू लिए उस नजारे को देख रही थीं। नेहरू जी ने अपनी जेब पर लगा गुलाब निकाला और बच्चे की जेब में लगा दिया। फिर इनकी पीठ थपथपाकर बोले, बहुत आगे बढ़ोगे तुम, जाओ। जब ये अपनी जगह पर चलते हुए वापस पहुंचे तो देखा कि इनकी मां रो रही हैं। इसे देखकर ये घबरा गए क्योंकि इन्हें लगा कि इनसे कोई गलती हो गई है और इसीलिए मां रो रही हैं। तभी इनकी मां ने कहा, बेटा तू इसी काम के लिए बना है, और उन्होंने इसके बाद इन्हें फिल्मों में काम करने की परमिशन दे दी। दोस्तों, ये बच्चा कोई और नहीं बल्कि sachin pilgaonkar थे।
गुंजारे।
sachin सिर्फ हिंदी ही नहीं बल्कि मराठी, कन्नड़ और भोजपुरी फिल्मों में भी एक जाना माना नाम रहे हैं।
पेणची शेती, वाडा, नातेवाईकांनी सगळं लुबाडलं, पण त्याचं फारसं दुःख नाही मला. पण सुहासची अवस्था पाहत नाही रे.
17 अगस्त 1957 में तब के बॉम्बे के एक कोंकणी परिवार में जन्मे sachin के पिता शरद पिलगांवकर एक फिल्म प्रोड्यूसर थे और साथ ही एक प्रिंटिंग प्रेस भी चलाया करते थे।
ओ धरती मेरी माता पिता आसमान, मुझको तो
sachin जब साढ़े तीन साल के थे तभी मराठी फिल्म मेकर माधव राव शिंदे ने फिल्म सुनबाई में sachin को एक छोटे से रोल में लेने के लिए इनके पिता से संपर्क किया, लेकिन किन्हीं वजहों से sachin को वो फिल्म नहीं मिल पाई। लेकिन इनके पिता को sachin का फिल्मों में काम करने का आइडिया पसंद आ गया। वो अपने बेटे को फिल्म में काम दिलाने के लिए दूसरे फिल्म मेकर से बातचीत करने लगे। sachin को पहला मौका दिया राजा परांजपे ने। राजा परांजपे 1961 में हा माझा मार्ग एकला नाम की फिल्म बना रहे थे। इसमें साढ़े चार साल के sachin को कास्ट किया गया। जिस दिन अपने फिल्म करियर का पहला शॉट इन्हें देना था, उस दिन sachin 103 डिग्री बुखार में तप रहे थे। इनके पिता ने कोशिश की कि sachin का शूट पोस्टपोन कर दिया जाए, लेकिन चूंकि सारी तैयारियां हो चुकी थीं इसलिए शूटिंग शुरू करनी पड़ी। ताज्जुब की बात ये रही कि जैसे ही शूट के लिए sachin का मेकअप होना शुरू हुआ, इनका बुखार उतरने लगा और धीरे-धीरे ये ठीक हो गए। साल 1962 में रिलीज हुई इस मराठी फिल्म के लिए ही sachin को बेस्ट चाइल्ड एक्टर का नेशनल अवार्ड मिला था।
माही गंगा माही जमुना माही तीरथ धाम।
इसके बाद sachin ने करीब पैंसठ फिल्मों में बतौर चाइल्ड आर्टिस्ट काम किया। इनमें कुछ फिल्में रहीं मीना कुमारी के साथ मझली दीदी,
रामू दादा, रामू दादा, इसका एक रुपया मिलेगा?
क्या है किशन? हम्म? अरे चांदी का है।
तो इसे खरीद लो ना, मुझे एक रुपया चाहिए।
हाँ?
ये मेडल मेरा है, परीक्षा में मेरा पहला नंबर आया था ना, इसलिए मैनेजर साहब ने मुझे।
देवानंद के साथ ज्वेल थिफ और शम्मी कपूर के साथ ब्रह्मचारी और संजीव कुमार के साथ बचपन।
चक्के में चक्का, चक्के पे गाड़ी, गाड़ी में निकली अपनी सवारी।
sachin जब 9 साल के थे तब महान एक्टर डायरेक्टर गुरुदत्त के ऑफिस से sachin के लिए फोन आया। गुरुदत्त इनसे मिलना चाहते थे। sachin अपने पिता के साथ मीटिंग के लिए पहुंचे तो गुरुदत्त ने कहा कि वो ओलिवर ट्विस्ट को हिंदी में बनाने जा रहे हैं। वो चाहते हैं कि उनकी फिल्म में ओलिवर का रोल sachin करें। उन्होंने sachin से पूछा, तुम्हारी उम्र कितनी है? जवाब आया 9 साल। गुरुदत्त ने कहा कि मगर कहानी में ओलिवर तो 11 साल का है। ये सुनते ही sachin ने पूछ लिया, तो क्या आप फिल्म में किसी और को लेंगे? गुरुदत्त ने बिना कुछ सोचे समझे कहा, no, I will wait for you. लेकिन इसके कुछ समय बाद साल 1964 में गुरुदत्त साहब की मौत हो गई। हालांकि जैसा कि गुरुदत्त ने sachin से वादा किया था, तो जब ये 11 साल के हुए तो इन्हें गुरुदत्त के छोटे भाई आत्माराम पादुकोण का फोन आया और इन्हें ओलिवर ट्विस्ट के हिंदी वर्जन की script दी गई। इन्होंने जैसे ही script को खोला, पहले ही पन्ने पर गुरुदत्त की हैंडराइटिंग में लिखा था, to be made with Sachin when he is 11।
जो बड़ेन को लघु कहें, नहीं रहीम घटी।
खैर, इसके बाद sachin जब 17 साल के हुए तो इन्हें ऑफर हुई सलीम जावेद की लिखी फिल्म शोले। इस फिल्म में sachin ने इमाम के बेटे अहमद का रोल किया, लेकिन फिल्म में इनके साथ बुरा हुआ। दरअसल फिल्म में गब्बर अहमद को तड़पा तड़पा कर मार देता है। पकड़े जाने से लेकर गब्बर के हाथों मारे जाने तक का वो पूरा सीन sachin के साथ शूट किया गया, जिसमें तकरीबन 19 दिन का समय लगा। लेकिन जब शोले फिल्म रिलीज हुई तो उसमें ये सीन नहीं था। sachin ने एक बार अपने एक इंटरव्यू में बताया था कि तब इनकी उम्र मात्र 17 साल थी, इसलिए फिल्म के डायरेक्टर रमेश सिप्पी नहीं चाहते थे कि उस बच्चे के साथ स्क्रीन पर ऐसी चीजें होती दिखाई जाएं, पता नहीं पब्लिक स्वीकार करे या ना करे, इसलिए उस सीन को केवल सिंबॉलिक तरीके से ही रखकर बाकी को काट दिया गया।
सरदार, हम्म। ये रामगढ़ का छोकरा है, स्टेशन जा रहा था, हमको रास्ते में मिल गया।
शोले फिल्म से ही जुड़ा sachin का एक और दिलचस्प वाकया आपको बताते हैं। फिल्म की शूटिंग के दौरान अपना काम खत्म करने के बाद भी sachin रोज सेट पर जाते और जब रमेश सिप्पी शूटिंग कर रहे होते तो उनके कैमरे के ठीक पीछे जमीन पर चुपचाप बैठकर उनका प्रोसेस देखते। बड़े एक्टर्स को एकोमोडेट करने में व्यस्त सिप्पी ने टेक्नीशियन लोगों की एक दूसरी टीम बनाई। ये टीम कुछ एक्शन सीक्वेंस वगैरह शूट करने वाली थी और आश्चर्य ये कि इस टीम का क्रिएटिव हेड 17 साल के sachin को बनाया गया और इनकी ही देखरेख में फिल्म शोले का ट्रेन वाला सीक्वेंस शूट किया गया। हर सीन को परफेक्ट बनाने के लिए उसे कई बार शूट करने वाले सिप्पी ने जब वो शॉट देखा तो sachin से बहुत इंप्रेस हुए और उस सीन को जस का तस फिल्म में रख लिया। आमतौर पर यह देखने को मिलता है कि चाइल्ड एक्टर्स का करियर बड़े होने के बाद ढलान पर आना शुरू हो जाता है, क्योंकि उन्हें पब्लिक से लेकर फिल्म मेकर्स तक ने बच्चे की तरह देखा होता है। उन्हें फिल्म के हीरो के तौर पर देख पाना थोड़ा मुश्किल रहता है। sachin वाले दौर में राजू श्रेष्ठ, अलंकार जोशी, जूनियर महमूद और मास्टर सत्यजीत जैसे तमाम बड़े चाइल्ड एक्टर्स काम कर रहे थे। उन्होंने कई फिल्मों में बाल कलाकार के तौर पर काम किया था, लेकिन जब बड़े हुए तो इक्का दुक्का फिल्मों में सपोर्टिंग रोल ही मिले और फिर करियर खत्म। लेकिन sachin के साथ ऐसा नहीं हुआ। बड़े होने पर भी रोमांटिक फिल्मों के लिए ये निर्माता निर्देशकों की पसंद बने। राजश्री प्रोडक्शन के राजकुमार बड़जात्या ने sachin की एक मराठी फिल्म देखी, अजब तुझे सरकार। उन्हें sachin का काम पसंद आया और वो इनके साथ प्रेम और दोस्ती के इर्द गिर्द एक फिल्म पर काम करने लगे। उन्होंने सबसे पहले sachin को साइन किया। इसके बाद इनके लायक कहानी ढूंढी गई, जिस पर गीत गाता चल नाम की फिल्म बनी।
सांवरे की बंसी को बजने से काम, राधा का भी।
इस फिल्म का स्क्रीन प्ले sachin के पिता शरद pilgaonkar और मधुसूदन कार्लेकर ने मिलकर लिखा था। sachin, सारिका और मदनपुरी के साथ बनी ये फिल्म म्यूजिकल हिट रही। फिल्म में म्यूजिक और लिरिक्स दोनों ही रविंद्र जैन का था। इस फिल्म की सफलता के बाद आगे भी sachin ने राजश्री प्रोडक्शन के साथ कई और हिट फिल्मों में काम किया।
मंगल भवन अमंगल हारी।
इसके कुछ साल बाद 1982 में केशव प्रसाद मिश्रा के ट्रेजेडी नॉवेल कोहबर की शर्त से प्रेरित होकर राजश्री प्रोडक्शन ने एक फिल्म प्लान की। इस फिल्म का नाम रखा गया nadiya ke paar। sachin, साधना सिंह और इंद्र ठाकुर को मुख्य किरदारों में लेकर बनी ये फिल्म बिहार और यूपी बेल्ट में बहुत बड़ी हिट साबित हुई। nadiya ke paar की रिलीज के 10 साल बाद राजश्री ने इस फिल्म का रीमेक बनाया। ओरिजिनल फिल्म के एक डायलॉग पर नई फिल्म का नाम हम आपके हैं कौन रखा गया। माधुरी दीक्षित और सलमान खान की ये फिल्म भी सुपरहिट साबित हुई।
हम आपके हैं कौन?
एक हीरो के रूप में sachin की सफल हिंदी फिल्मों की लिस्ट में गीत गाता चल, बालिका वधू, अखियों के झरोखों से, गोपाल कृष्ण, nadiya ke paar और सत्ते पे सत्ता आदि रहीं।
बत्तियाँ बुझा दो कि नींद नहीं आती है।
फिल्मों में हरफन मौला प्रदर्शन के साथ ही sachin ने फिल्म डायरेक्शन में भी कदम रखा। 1982 में आई मराठी फिल्म माई बाप डायरेक्टर के तौर पर sachin की पहली फिल्म रही। आगे sachin ने 15 से ज्यादा मराठी फिल्में डायरेक्ट की। मराठी फिल्मों में बतौर डायरेक्टर sachin की सफलता को देखते हुए सुभाष घई ने इन्हें अपनी प्रोडक्शन कंपनी मुक्ता आर्ट्स के तहत हिंदी फिल्म डायरेक्शन डेब्यू करने का मौका दिया। फिल्म का नाम था प्रेम दीवाने, जिसमें जैकी श्रॉफ, विवेक मुशरान और माधुरी दीक्षित ने लीड रोल प्ले किए, लेकिन ये फिल्म फ्लॉप रही। कुछ एक हिंदी फिल्मों को और बनाने के बाद sachin वापस मराठी सिनेमा की ओर लौट गए। 2017 में sachin ने गोविंद निहलानी की फिल्म के लिए एक गजल लिखा। गोविंद की मराठी फिल्म ती आणी इतर में इन्होंने बादल जो घिर के आए नाम का एक गजल लिखा। ये गीतकार के तौर पर इनका पहला काम था। इस गजल को इन्होंने शफक के उपनाम से लिखा था।
आह को चाहिए एक उम्र असर हो।
आइए अब आपको बताते हैं sachin और इनकी पत्नी सुप्रिया की मुलाकात और इश्क की रोचक कहानी। sachin अपनी दूसरी मराठी फिल्म नवरी मिलो नवव्याला बनाने जा रहे थे। इस फिल्म के लिए इन्हें एक नई लड़की की तलाश थी। इनकी तलाश नई नई आई सुप्रिया सबनिस नाम की लड़की पर आकर रुकी।
फिल्म की शूटिंग के दौरान sachin को सुप्रिया से प्यार हो गया। प्रेम तो हुआ, लेकिन इजहार करने की हिम्मत नहीं हो पा रही थी। फाइनली फिल्म की शूटिंग खत्म होने के बाद sachin हिम्मत जुटाकर उम्र में खुद से 10 साल छोटी सुप्रिया को अपने दिल की बात बताने पहुंचे। इन्होंने सुप्रिया से शादी के लिए पूछा। जवाब में सुप्रिया ने कहा कि मुझे लगा कि आपकी शादी हो चुकी है, मगर वो शादी के लिए मान गईं। जैसे ही ये बात सुप्रिया के घर वालों को पता चली, उन्होंने इस शादी से सीधे इनकार कर दिया। वजह ये थी कि सुप्रिया तब सिर्फ 17 साल की थीं और कॉलेज में पढ़ रही थीं। काफी मान मनोवल के बाद दोनों के घर वाले राजी हुए। नवरी मिलो नव्याला सुपरहिट साबित हुई और इसके ठीक अगले साल 21 दिसंबर 1985 को sachin और सुप्रिया ने शादी कर ली।
पाऊल पुढं जरा नी कंबर लचक जरा, पाऊल पुढं जरा नी कंबर।
sachin और सुप्रिया की एक बेटी हुई श्रेया pilgaonkar। माता-पिता के नक्शे कदम पर चलते हुए श्रेया भी एक्ट्रेस बनी। इन्होंने शाहरुख खान की फिल्म फैन से अपना हिंदी फिल्म डेब्यू किया था और अमेज़न प्राइम के चर्चित वेब सीरीज मिर्जापुर में स्वीटी के रोल में भी इन्हें दर्शकों ने बेहद पसंद किया।
देखो मुन्ना, शहर में और भी बहुत लड़कियां हैं। हम तुमको अच्छे लगते हैं और तुम हमको अच्छे नहीं लगते। बात खत्म।
आइए अब आपको बताते हैं sachin की जिंदगी से जुड़े एक बड़े विवाद के बारे में। अपनी बेटी श्रेया के जन्म से पहले sachin और इनकी पत्नी सुप्रिया ने साल 1988 में एक बच्ची को गोद लिया था। बच्ची का नाम था करिश्मा मखनी, जो फिल्म आत्मविश्वास में चाइल्ड एक्टर के रूप में नजर आई थी। लेकिन कुछ साल बाद करिश्मा अपने बायोलॉजिकल पेरेंट्स के पास वापस लंदन चली गईं। बड़े होने पर करिश्मा भारत वापस आई और फिल्मों में एज एन एक्ट्रेस किस्मत आजमाने लगी। साल 2005 में sachin और सुप्रिया ने रियलिटी शो नच बलिए जीता और शो के ही दौरान उन्होंने इस बात का जिक्र किया कि उनकी गोद ली हुई बेटी करिश्मा को उसके बायोलॉजिकल फादर कुलदीप मखनी चुपके से लेकर चले गए थे। ये खबर जब मीडिया में सुर्खियां बनी तो करिश्मा मखनी सामने आई और एक इंटरव्यू देकर सारी सच्चाई से पर्दा उठाया और sachin पर कई इल्जाम लगाए। करिश्मा के अनुसार उन्होंने बताया कि उनके पिता कुलदीप मखनी और sachin फैमिली फ्रेंड्स हुआ करते थे। करिश्मा की मां बीमार रहने लगी थीं और अपनी बेटी की देखभाल के लिए कुलदीप से उसे sachin और सुप्रिया के पास रहने को भेज दिया। उस वक्त sachin सुप्रिया की कोई औलाद नहीं हुई थी, तो इन दोनों ने करिश्मा को अपनी बेटी की तरह पाला, लेकिन ये कोई लीगल अडॉप्शन नहीं था। फिर कुछ साल बाद करिश्मा की बायोलॉजिकल मदर ठीक हो गईं और अस्पताल से वापस घर लौट गईं। तब तक sachin सुप्रिया की भी अपनी एक बेटी हो गई थी, जिनका नाम था श्रेया। इसके बाद sachin ने करिश्मा को कहा कि वो उनका घर छोड़ अपने असली माँ-बाप के पास चली जाएं और करिश्मा ने वैसा ही किया। जब करिश्मा बड़ी हुई तो बॉलीवुड में किस्मत आजमाने वापस भारत आईं और sachin के घर में रहने लगीं। लेकिन sachin सुप्रिया का बर्ताव उनके साथ अब पहले जैसा प्यार भरा नहीं था और sachin को ये भी लग रहा था कि करिश्मा उनका नाम इस्तेमाल कर फिल्मों में काम पाना चाह रही हैं और sachin ने दूसरी बार भी करिश्मा को अपने घर से चले जाने को कहा।
अगर वो मेरे अडॉप्टेड पेरेंट्स हैं तो 98 से मेरे से कांटेक्ट क्यों नहीं रखा?
वैसे इन इल्जामों पर sachin ने कभी कोई सफाई नहीं दी, लेकिन जाहिर है करिश्मा के लगाए इन इल्जामों से sachin की भोली भाली छवि पर उनके फैंस ने सवाल जरूर उठाए। हालांकि इसके पीछे सच्चाई क्या थी ये कहा नहीं जा सकता। खैर, sachin फिल्मों में अब भी पूरी तरह एक्टिव हैं। वो मराठी और हिंदी दोनों ही इंडस्ट्री में बतौर एक्टर काम कर रहे हैं। 2018 में रानी मुखर्जी के साथ इनकी हिंदी फिल्म हिचकी और Swapnil Joshi starrer Marathi film Ranangan release हुई। 2019 में ये हॉट स्टार की web series Maya Nagari city of dreams में भी नजर आए। एज अ डायरेक्टर इनकी आखिरी मराठी फिल्म अशी ही आशिकी 2019 में रिलीज हुई थी।
चल चमेली बाग में मेवा खिलाऊंगा, चल चमेली।
दोस्तों, अगर आपको हमारा आज का ये वीडियो पसंद आया हो तो आप हमारे काम को थैंक्स बटन के जरिए भी सपोर्ट कर सकते हैं, जिससे हम आगे भी ऐसी कहानियां लेकर हाजिर होते रहें। इसी तरह की कुछ और स्टोरीज देखने के लिए आप हमारे दूसरे चैनल Shweta Jaya Filmy Baatien को भी देख सकते हैं। तो फिलहाल मुझे दीजिए इजाजत, नमस्कार।